Hello everyone, uh, this is the continuation video on underwriting of shares. देखिए अब हम जो है एक नया कंसेप्ट पढ़ने जा रहे हैं uh, जिसका नाम है that is called firm underwriting. Firm underwriting. देखिए फर्म अंडरराइटिंग का मतलब क्या है, यहाँ पर यहाँ पर कंसेप्ट क्या है, जैसे मान लीजिए कि कंपनी ने जो है एक कंपनी जो है एक लाख शेयर इशू करना चाह रही है, ठीक है, और यहाँ पर जो है अंडरराइटर्स ये बोल रहे हैं कि ठीक है नब्बे हज़ार शेयर्स की जो जिम्मेदारी हमारी है, नब्बे हज़ार शेयर्स की जिम्मेदारी हमारी है, ठीक है। लेकिन जब अंडरराइटर्स ने देखा कि कंपनी के अंदर काफ़ी चीज़ जो है उन्होंने पॉजिटिव देखी, तो यहाँ पर जो है मीन्स वैसे तो अंडरराइटर्स क्या करते हैं कि जो नब्बे हज़ार की जिम्मेदारी ली है वो शेयर इशू बेसिकली कौन करता है, इशू तो देखिए यहाँ पर क्या करते हैं कि कंपनी करती है, लेकिन सब्सक्राइब कौन करता है, पब्लिक कर देती है, यानी कि पब्लिक का पैसा लगा होता है यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर अंडरराइटर्स को जो है कंपनी के बारे में बहुत नॉलेज हो जाती है, और जब कंपनी को पता है कि भी सॉरी जब अंडरराइटर्स को ये पता चलता है कि इस कंपनी में जो है आने वाले टाइम में जो है इसके शेयर जो है काफ़ी ऊपर चल जाएंगे, बिकॉज ये प्रॉफिटेबल जो है यहाँ पर ग्रोथ पोटेंशियल इस कंपनी का बहुत अच्छा है, तो यहाँ पर अंडरराइटर्स जो यहाँ पर जो है अपना पैसा लगाने के लिए तैयार हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पर अंडरराइटर्स बोलते हैं कि इतने शेयर्स तो हम अपने अपने पॉकेट से देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए कि वो बोलते हैं कि नब्बे हज़ार तो हम वैसे हम पब्लिक से मांगेंगे, लेकिन दस हज़ार जो है वो मैं खुद इंटरेस्ट करना चाहूँगा, यानी कि मैं खुद इसमें इन्वेस्ट करना चाहूँगा। तो इसी शेयर्स को बोलते हैं that is called firm underwriting. इसी कंसेप्ट को बोलते हैं फर्म अंडरराइटिंग। बाकी कंसेप्ट वही है कि मार्क्ड एप्लीकेशन क्या होते हैं, अनमार्क्ड एप्लीकेशन कितने होंगे और फर्म अंडरराइटिंग कितना होगा, राइट। लेकिन याद रखना सब मिलाकर जो है वो कितने होंगे, वो एक लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए। ऑब्वियसली एक लाख से ऊपर होंगे क्यों, जब कंपनी शेयर इशू कर रही है एक लाख और एक लाख की, राइट। चलिए अब हम इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड अच्छे से पढ़ते हैं। G G limited issued forty thousand shares, right, and underwriter ने जो है इतने इतने बोला कि चौबीस हज़ार शेयर्स मैं लेके आऊँगा, दस हज़ार शेयर्स मैं लेके आऊँगा, छः हज़ार शेयर्स मैं लेके आऊँगा। Underwriters made applications for firm underwriting as under, यानी कि ये क्या बोले लिखा हुआ है, ये firm underwriter, firm firm underwriting में यहाँ पे पी बोल रहा है कि प, मेरा पर्सनल इंटरेस्ट है कि मैं बत्तीस सौ शेयर्स मैं खरीदूंगा, क्यू बोल रहा है मैं बारह सौ शेयर खरीदूंगा, और आर बोल रहा है चार हज़ार शेयर्स वो बोलूँगा, राइट। ये लिखा हुआ है कि जो टोटल सब्सक्रिप्शन मिले हैं, जो टोटल सब्सक्रिप्शन मिले कितने मिले, बीस हज़ार शेयर्स मिले हैं। कंपनी शेयर इशू कितने कर जा रही है, चालीस हज़ार, लेकिन आए कितने से, बीस हज़ार, ठीक है। अब जो सवाल उठता है कि जो बीस हज़ार शेयर आए उसमें क्या इंक्लूड है, क्या उसमें मार्क्ड एप्लीकेशन हैं, क्या उसमें जो फर्म अंडरराइटिंग शेयर्स है वो भी इंक्लूड है। आगे पढ़ते हैं, लिखा हुआ है total subscription excluding firm underwriting. देखिए फर्म अंडरराइटिंग कितने टोटल कितने यहाँ पर कितना है, बत्तीस सौ, बारह सौ और चार हज़ार, इनका टोटल कितना होगा, ये हो गया आपका यानी कि ये हो गया आपका छः हज़ार चार सौ। छः हज़ार चार सौ वो क्या है, फर्म अंडरराइटिंग, फर्म अंडरराइटिंग मतलब क्या है यहाँ पर मैंने कि यहाँ पर जो है फर्म जो अंडरराइटर्स है उनका पर्सनल इंटरेस्ट है, ठीक है। और जो बीस हज़ार शेयर्स हैं वो इसमें इंक्लूड नहीं है, हाँ इसमें मार्क्ड है, ठीक है। तो मार्क्ड हम देखेंगे कितने कितने लेके आए। अब मार्क्ड एप्लीकेशन कितने हैं, यानी कि पी की वजह से आए चार हज़ार, क्यू की वजह से आए आठ हज़ार और आर की वजह से आए दो हज़ार। अब हमें करनी है net liability of each underwriters, right. बहुत ध्यान से देखना है यहाँ पर आपको, ये क्वेश्चन जो है ट्रिकी है यहाँ पर। मैं मैं फिर से बोल रहा हूँ क्वेश्चन ट्रिकी, ट्रिकी क्यों है अभी पढ़ेंगे, सोल्यूशन देखेंगे इसका कैसे है, ठीक है। अभी जो फर्स्ट टाइम ऊपर मैंने लिखी नहीं, ये मत पढ़िए, सिर्फ कंसेप्ट देखें यहाँ पर। कंपनी ने टोटल जो है बीस हज़ार शेयर्स रिसीव किए, जिसमें जो है फर्म अंडरराइटिंग एक्सक्लूड है, ठीक है। फर्म अंडरराइटिंग हमने कहते टोटल कितने थे, चार हज़ार चार सौ, तो वो जो इस बीस हज़ार में इंक्लूड नहीं है। चलो ठीक है सर, समझ आ गया। पी की वजह से जो है चार हज़ार शेयर्स आए, क्यू की वजह से आठ हज़ार शेयर्स आए, आर की वजह से दो हज़ार शेयर्स आए। इन तीनों का टोटल करोगे तो टोटल कितना आ रहा है, देखिए यहाँ पर कितना आ रहा है, दैट इज़ चौदह हज़ार रुपये, चौदह हज़ार शेयर्स कितने में से, बीस हज़ार में से, यानी कि जो छः हज़ार एक्स्ट्रा आए वो एक्स्ट्रा नहीं आए, वो कहाँ से आए, कंपनी के अपने फोर से आए, यानी कंपनी ने भी अपना कंट्रीब्यूट किया होगा, तो वो क्या हो गया, अनमार्क्ड एप्लीकेशंस। यहाँ पे क्लियर हो गया। चलिए अब हम पढ़ते हैं that means calculation of net liability of each each underwriters. तो देखिए ग्रोस लायबिलिटी कितनी की थी, देखिए चौबीस हज़ार, दस हज़ार, छः हज़ार। इसमें से पहले हमने मार्क्ड एप्लीकेशन जो है वो माइनस कर दी। मार्क्ड एप्लीकेशन कितनी कितनी है, देखिए चार हज़ार, आठ हज़ार, दो हज़ार, वो मैंने माइनस कर दी, राइट। अब यहाँ से देखिए आपका कंसेप्ट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से देखिए, देखिए ऊपर हमने क्वेश्चन किया था मार्क्ड माइनस अनमार्क्ड किया था, यहाँ पे वो ये मैं अनमार्क्ड माइनस अनमार्क कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर अनमार्क्ड में क्या आएगा, कंपनी की वजह से आए छः हज़ार शेयर्स, कंपनी की वजह से आए छः हज़ार शेयर्स, राइट। और ऊपर से जो छः हज़ार चार सौ जो अंडरराइटर्स खुद बोले थे कि हम अपनी पॉकेट से देंगे, तो क्या ये भी अंडरराइटर्स का पार्ट है या नहीं है, वो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए आपको जो मैं दोनों पार्ट से करा रहा हूँ, पहले लिखा है कि when the firm underwriting, firm underwriting means यानी कि ये छः हज़ार छः छः सौ छः treated as unmarked applications. I repeat, when firm under underwriting shares treated as unmarked applications. क्या मतलब है सर इसका? इसका मतलब कि जो बेनिफिट है यानी कि फर्म अंडरराइटर्स का, यानी कि benefit will not transfer to underwriters.
मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए ये स्टेटमेंट बहुत मैटर करती है, यहाँ पर ध्यान से देखिए। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, देखिए आपको देखो यहाँ तक समझ आ गया होगा कि मार्क्ड एप्लीकेशन हमने माइनस कर दिया। अब हमें माइनस क्या करना है, देखा जाए तो देखिए यहाँ पर अनमार्क्ड एप्लीकेशन जो जे जो छः हज़ार छः शेयर्स आए वो भी आए, प्लस जो फर्म ने प्रॉमिस किया था कि हम अपने पॉकेट से देंगे कितने कितने शेयर, छः हज़ार चार सौ शेयर टोटल हम तीनों मिलकर देंगे, ठीक है, तो वो भी तो आए हैं ना शेयर्स। देखिए टोटल शेयर्स देखिए चालीस हज़ार हैं, चालीस हज़ार में से देखिए हमें जो है निकालना है कि जो है ध्यान से देखिए टोटल शेयर से चालीस हज़ार, चालीस में से बीस हज़ार एप्लीकेशन आई, तो हमें निकालना है कि बीस हज़ार की जो लाइबिलिटी जो है वो कौन पे करेगा, A B S A sorry P Q R में कौन कौन देगा या किस रेशो में देंगे, वो हमें निकालना है। आए तो सिर्फ बीस हज़ार है ना, ठीक है, लेकिन देखा जाए तो बीस हज़ार शेयर्स तो यहाँ पर पब्लिक इशू करना था, इसमें से देखिए छः हज़ार चार सौ शेयर्स भी तो आए, वो कौन से लिए अंडर राइटर्स ने, तो टोटल कितने शेयर्स की लाइबिलिटी, नेट लाइबिलिटी कितनी बन गई, दैट मीन्स तेरह हज़ार छः सौ रुपये की। सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं ये तेरह हज़ार छः सौ की नहीं, ये हाँ सॉरी थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की है, yes yes right, thirty thousand की लाइबिलिटी बनेगी। आई रिपीट, कंपनी ने इशू करे चालीस हज़ार, कंपनी के पास आए बीस हज़ार इंक्लूडिंग मार्क्ड, ठीक है। अब इंक्लूडिंग मार्क तो पता था, लेकिन क्या इसमें इंक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग है ये तो हमें पता ही नहीं था, ये तो हमें पता ही नहीं ना, ठीक है। तो अब कैसे करना है, अब पहले हमने ये माना कि इस बीस हज़ार में जो है यहाँ पर आपके अनमार्क्ड सॉरी यहाँ पर जो है फर्म अंडरराइटिंग शेयर्स जो है वो एक्सक्लूड हैं। तो जब एक्सक्लूड होते हैं that means they are to be treated as unmarked applications. और हमने अभी प्रीवियस क्वेश्चन में पढ़ा था कि अनमार्क्ड एप्लीकेशंस को किस तरह जो है वो ट्रीट किया जाता है। यहाँ पर देखिए कैसे किया था हमने, अनमार्क्ड एप्लीकेशंस को हमने यहाँ पर जो है इस रेशियो में पढ़ा था। ये कौन सी रेशियो है, ये ग्रोस लायबिलिटी रेशियो है, इस रेशियो में डिवाइड करता है, यानी कि इनको बेनिफिट इस तरह मिला था, राइट। तो यहाँ पर जो है अब जो है इनका जो बेनिफिट है वो इस रेशियो में मिलेगा, चाहे वो कितने कैसे कैसे लेके आए हैं, लेकिन मिलेगा इस रेशियो में। तो यहाँ पर क्या हुआ, छः हज़ार शेयर्स, छः से छः हज़ार शेयर्स जो है ये वाले शेयर्स जो कंपनी लेके आई, और चार हज़ार चार सौ शेयर्स जो छः हज़ार चार सौ था या वेट, हाँ छः हज़ार छः सौ ही है, सॉरी ये छः हज़ार चार सौ ही होगा, राइट। इसको जो हम यहाँ पर ग्रॉस लायबिलिटी के रेशियो में जो है बांट देंगे। ग्रॉस लायबिलिटी के रेशियो यहाँ पर रेशियो कितनी है, that means ये देखो ये रेशियो, ठीक है, तो इसकी रेशियो कितनी होगी twelve is to five is to three, तो इसको मैंने यहाँ पर जो बांट दिया तीनों में, राइट। बस उसके बाद मैंने क्या निकाला, बैलेंस निकाला। यहाँ पर जो क्यू का जो नेगेटिव आ गया, यानी क्यू से शेयर ज़्यादा आ गए, तो इसका बेनिफिट जो है पी, पी और आर में बढ़ जाएगा। किस रेशियो में बढ़ेगा भाई, क्यू का शेयर हटा दो, बच कितना गया ट्वेल्व इस टू थ्री, यानी क्या रह गया फोर इस टू वन, यानी कि सोलह सौ को मैंने जो है फोर इस टू वन रेशियो काट दिया, पी में इतना क्यू में इतना, ठीक है। अच्छा यहाँ पर ये सोलह सौ आएगा, ठीक है, तो ये कितना हो गया नील, इसका ये अमाउंट, इसका ये अमाउंट, राइट। तो ये आपका आ गया that is net liability excluding firm underwriting, net liability excluding firm underwriting, right. Sir आपने एक्सक्लूड क्यों करा, क्यों? क्योंकि हमने उसको मार्क्ड एप्लीकेशन में इंक्लूड कर लिया, इंक्लूड कर लिया। अब थोड़ा दिमाग लगाओ, क्या हम जो है अंडरराइटर से सिर्फ इतने इतने शेयर्स कर लेंगे? नहीं, क्योंकि हमने निकाली टोटल लायबिलिटी, तो उनके फर्म अंडरराइटिंग में तो एड बैक करेंगे, क्योंकि वो जो है अपने पॉकेट से भी देंगे, ये तो देने थे पब्लिक के हिसाब से। लेकिन क-, लेकिन यहाँ पर, अ, फर्म अंडरराइटिंग ने कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि हम भी जो इतने इतने शेयर्स लेंगे तो वो एड बैक करेंगे, यानी कि इसके इतने इसके इतने, तो टोटल लायबिलिटी कितनी होगी, this this and this, right. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पर जो हमने पहला पार्ट पढ़ा था कि when the underwriting, firm underwriting treated as unmarked applications, और अनमार्क्ड एप्लीकेशन में से जब इसको ट्रीट करते हैं तो उसका बोलते हैं that means benefit will not be given to the underwriters. Sir benefit तो मिल गया, बेनिफिट that means यहाँ पर कैसे नहीं मिला? आप देखिए अगर मान लीजिए बेनिफिट मिलता तो यहाँ पर देखो ये जो हमने यहाँ पर जो ऐड करें ना बत्तीस सौ, बारह सौ, चार, चार हज़ार, वो हम माइनस करते हैं, हमने तो देखो इस रेशियो में कर दिया उल्टा, ठीक है, तो ये बेनिफिट मिलना नहीं होता, ठीक है। तो देखिए अब मैं इसका तो आपको मैं, अ, दूसरा ऑल्टरनेटिव आता हूँ उससे आपको इजी समझ आएगा। अब मैंने दूसरा अंडर राइटिंग क्या माना, अ, ऑल्टरनेटिव क्या माना है कि अब मैंने अंडर राइटिंग जो फर्म अंडर राइटिंग शेयर्स है उसको मैंने सॉरी यहाँ पर मार्क्ड, सॉरी यहाँ पर ये मार्क्ड एप्लीकेशंस होगा, मैंने इसको क्या माना मार्क्ड एप्लीकेशंस। अब देखिए क्वेश्चन कैसे बना, सॉल्यूशन क्या देखेंगे, ग्रॉस लायबिलिटी ये होगी, मार्क्ड एप्लीकेशन कर दी, यहाँ तक तो सेम ही था। अब मैंने क्या करा, अब हम यहाँ मैंने क्या करा पर मैंने यहाँ पर क्या करा, फर्म अंडरराइटिंग शेयर्स को अनमार्क्ड एप्लीकेशन में काउंट किया ही नहीं, यानी कि अब फर्म अंडरराइटिंग का बे-, जो बेनिफिट जो वो ईच, अंडरराइटिंग, अंडरराइटर इंडिविजुअल को मिलेगा। तो यहाँ पर जो जितने जितने शेयर्स लेके आया था उसको माइनस कर दो, मैंने वही माइनस कर दिए, देखिए इतने इतने। अब बाकी जो रिमेनिंग अंडरराइटिंग कितने रह गए वो ये रह गए थे, ठीक है, उसको मैंने जो इस रेशियो में डिवाइड कर दिया।
उसको मैंने इस रेशो में डिवाइड कर दिया। बस बैलेंस कितना रहेगा, ये ये नेगेटिव कितना है, सात सौ रुपये का, तो जो है वहाँ पर बस इसका शेयर हटा दो, यानी कि फोर इस टू वन में जो है ये बट जाएगा पूरा का पूरा। अच्छा यहाँ पर सॉरी दो है यहाँ पर, सात सौ भी और नौ सौ भी, टोटल कितना होगा सोलह सौ। और एक ही को भी ये करना है किसको, पी को, तो पी में से माइनस जाएगा और उन दोनों में से जो है वो ऐड हो जाएगा। तो यहाँ हो गई ग्यारह हज़ार छः सौ और फिर ये आगे की नेट आपकी नेट लाइबिलिटी। इसके बाद फिर हम इन दोनों को ऐड भी करेंगे to calculate the total liability of each underwriters, right. So this was the question number third. Now moving to question number fourth. Kashvi Limited came out with an issue 20 lakh equity shares of rupees 10 each. Uh, 5 lakh shares were issued to promoters. वो तो प्रमोटर्स को इशू कर दिया ना भाई, यहाँ पर अंडरराइटर्स से, से, इससे इनसे कोई कोई लेने देना नहीं है भाई। प्रमोटर्स कौन होते हैं? हो सकता है उनके कोई रिश्तेदार हो, कोई फ्रेंड्स हो, कंपनी ने पहले उनमें बांट दिए और उन्हें ले भी लिए। And the balance offered to public was underwritten by three underwriters Anand, Vijay and Ashok, equally with firm underwriting of 50 shares each. ध्यान से ध्यान से सुनिए एक बार। कंपनी इशू कर रही थी 20 लाख शेयर्स, 5 लाख शेयर्स जो यहाँ पर प्रमोटर्स ने लिए, रह कितने गए 15 लाख शेयर्स, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है कि इक्वली जो है यहाँ पर अ, तीनों की रेशो, यानी कि तीनों में ये पाँच पाँच लाख रुपए जो है वो शेयर्स बट जाएँगे। बटने चाहिए नहीं बटने चाहिए? लेकिन यहाँ पर क्या बोला हुआ है कि यहाँ पर फर्म अंडरराइटिंग का केस हो गया, यानी बोल रहे हैं कि भी पचास हज़ार शेयर्स तो भैया खुद ही ले लेंगे वो तीनों के तीनों, तो उनके ऊपर लायबिलिटी कितनी होगी, साढ़े साढ़े चार लाख रुपए की होगी, शेयर्स की होगी, राइट। अब सब्सक्राइबर टोटल कितने हुए, twelve lakh ninety seven thousand के, जिसमें जो है मार्क्ड एप्लीकेशन जो है वो इंक्लूड है। मार्क्ड क्या है, आनंद के इतने, विजय के इतने, अशोक के इतने, राइट। और कंपनी ने जो शेयर इशू करें एप्लीकेशन पे एंड अलॉटमेंट पे, एप्लीकेशन मनी ढाई रुपये की है, अलॉटमेंट मनी दो रुपये की है। और जो है यहाँ पर अग्रीड हुआ है कि अंडरराइटर को जो है पाँच परसेंट का कमीशन मिलेगा। हमें निकालना है अलॉटमेंट शेयर्स, यानी कि लायबिलिटी निकालनी है, कमीशन कितना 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 अमाउंट देना है और नेट कैश पेश निकालना है, राइट। नोट में क्या लिखा है यहाँ पर, unmarked applications to be credited to the underwriters equally, benefit of the underwriters is not given to individual. याद है हमने थर्ड पढ़ा था, थर्ड में हमने पहले फर्स्ट केस क्या पढ़ा था कि when the underwrite when the firm underwriter shares will be treated as will be treated as treated as unmarked.
एप्लीकेशंस, राइट। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि यहाँ पर लिखा हुआ है बेनिफिट नहीं मिल रहा, benefit of the underwriting is not given to, that means जो फर्म अंडरराइटिंग है that would be treated as unmarked applications, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन देखिए। टोटल एप्लीकेशन देखिए कितने रिसीव हुई, that is twelve lakh ninety seven thousand including marked applications. Marked application कितनी है, आनंद इतने लेके आया, विजय इतने लेके आया, अशोक इतने लेके आया, बाकी कंपनी ने अपने मेहनत से इतने लेके आए, राइट। अच्छा याद रखना यहाँ इसमें जो है यहाँ पर ये लिखा हुआ है, ये कौन से शेयर्स हैं यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान से कि ये कौन से शेयर्स हैं, ये मार्क्ड एप्लीकेशंस हैं और ये अनमार्क्ड हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन में यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, यहाँ पर कहीं लिखा है कि जो माई जो मार्क्ड एप्लीकेशंस हैं इनमें जो है ये जो फर्म अंडरराइटिंग यानी कि पचास हज़ार शेयर्स की इंक्लूड है कि एक्सक्लूड है, क्या क्वेश्चन में कुछ लिखा है? मैं फिर से बोल रहा हूँ स्टूडेंट्स, अगर मान लीजिए question is silent about whether all these marked applications include these firm underwriting, ठीक है, अगर साइलेंट है so that means always assume that these marked applications are excluding firm underwriting. I repeat, whenever question is silent, then always assume that the marked applications are excluding, uh, firm underwriting, right? तो यहाँ पर भी ये जो है इन सब में जो है फर्म अंडरराइटिंग इंक्लूड नहीं है। तो देखिए ग्रोस लायबिलिटी कितनी है, तीनों की इक्वल थी, पंद्रह पंद्रह लाख शेयर्स की। मार्क्ड एप्लीकेशंस मैंने मार्क कर दिए। पहला केस है यहाँ पर कि भी यहाँ पर, अ, फर्म अंडरराइटिंग को अनमार्क्ड एप्लीकेशन के ट्रीट किया जाएगा। तो अनमार्क्ड कितने थे, बहत्तर हज़ार के, बाकी जो है डेढ़ लाख के क्या रह गए आपके, अ, क्या नाम है, अ, फर्म अंडरराइटिंग फिफ्टी थाउजेंड ईच थे ना, so fifty thousand into three that is डेढ़ लाख। तो डेढ़ लाख जो फर्म अंडरराइटिंग है और बहत्तर हज़ार जो अनमार्क्ड है, तो इनको दोनों की तरह एक ट्रीट किया जा रहा है जो इस रेशियो में बढ़ जाएगा। कितना आ गया, seventy four, seventy four, seventy four. Balance ही आ गया, एक का नेगेटिव आ रहा है विजय का, तो इसको बांट जाएँगे किस रेशो में, again one is to one ratio में, बारह हज़ार बारह हज़ार। और जब बांटा तो पता चला बैलेंस फिर से निकाला गया, तो फिर यहाँ पर अब आनंद का नेगेटिव आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर ग्यारह हज़ार कौन किसका बेनिफिट ट्रांसफर हो जाएगा, अशोक में ट्रांसफर हो जाएगा। तो अशोक के ऊपर नेट लायबिलिटी कितनी बन, बन, बच रहेगी, तिरपन हज़ार की, जो कि क्या है, एक्सक्लूडिंग फर्म अंडरराइटिंग, ठीक है। तो फर्म अंडरराइटिंग को ऐड करेंगे तो तीनों के पचास पचास थे, तो gross liability sorry net, total liability कितनी होगी, पचास पचास एंड एक लाख तीन हज़ार, राइट। अब देखते हैं इसकी जर्नल एंट्री। एंट्री क्या होगी, पहले क्या होगी, बैंक of debit to equity share application, right. पहले एप्लीकेशन की यहाँ पर एप्लीकेशन बनी है और अलॉटमेंट बनी है। एप्लीकेशन बनी है ढाई रुपये की और, अ, अलॉटमेंट बनी कितनी है, that is दो रुपये की। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, अ, ध्यान से देखिए, <clears throat> डेढ़ लाख के पहले यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर एप्लीकेशन बनी है डेढ़ लाख के ढाई रुपये के ढाई रुपये के हिसाब से, तो कितने हो गए तीन लाख पचहत्तर हज़ार, ठीक है। ड्यू कितना था देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, कंपनी जो पहले जो है डेढ़ लाख एप्लीकेशन आई ढाई लाख के हिसाब से, इसके बाद आनंद, विजय और अशोक जो है यहाँ पर अपने भी पॉकेट से कह रहे थे पचास हज़ार, पचास हज़ार, पचास हज़ार, ठीक है, वो तो बाद में आए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए टोटल लायबिलिटी कितनी है, ये, ये और ये, राइट। तो पहले पचास हज़ार शेयर्स आएंगे वो दो रुपये के हिसाब से आएंगे, ठीक है। उसके बाद जो, जो अशोक है वो पचास हज़ार से ऊपर जितने भी शेयर्स लेकर आएगा उस पर जो है वो अब, अब अलॉटमेंट बनाई जाएगी, यानी कि साढ़े चार लाख रुपये की, राइट। तो टोटल अमाउंट ये सब हो गया। अब अंडरराइटिंग ड्यू में देखेंगे कि अंडरराइटिंग कमीशन कितना कितना होगा। देखिए तीनों को मिला के कितने थे आपके, क्या, क्या नाम थे, अ, कितने शेयर्स थे अंडरराइटिंग कमीशन, यानी कि पंद्रह पंद्रह लाख थे, हाँ वेट, हाँ पंद्रह पंद्रह लाख थे ना, तो पंद्रह लाख एक शेयर कितना था दस रुपये का है, पाँच परसेंट के हिसाब से ये आ गया और वो तीनों में बट गया, राइट। अब देखिए कुछ नेट पेमेंट करनी है हमें, पेमेंट के ध्यान से देखिए मैंने यहाँ पे यहाँ पे एंट्री के लिखी है, Anand capital account debit, Vijay capital account debit to bank. Sir ये आपने कैसे लिखा, ध्यान से देखिए, ये जो पैसे हैं ध्यान से देखिए, पहले हम आनंद की बात करें कि आनंद से हमें एक लाख रुपए लेने थे, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, कंपनी को जो है आनंद से एक लाख रुपए लेने थे और कंपनी को पैसे देने हैं अंडरराइटिंग को कमीशन के रूप में कितने देने हैं आनंद को, ढाई लाख रुपए, तो वो तो नेट पेमेंट होगी ना। तो यहाँ पर आनंद टू बैंक डेढ़ लाख रुपए, सेम फॉर विजय, ठीक है। तो इसलिए मैंने दो एंट्री एक साथ कर दी, Anand capital account debit, Vijay capital account debit to bank account, यानी तीन लाख रुपए टोटल हो गया। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप अशोक को देखिए कि अशोक बोल रहे हैं कि कंपनी से हमें आने थे तीन लाख अड़तीस हज़ार पाँच सौ और पेमेंट कितनी करनी थी अशोक को कमीशन के रूप में ढाई लाख रुपए की, तो उल्टा तो कम नेट पेमेंट आएगा कंपनी के पास। तो यहाँ पर bank account debit to Ashok capital account eighty eight thousand five hundred, that's it, right. तो यहाँ पर देखिए दोनों हो गया आपके, नॉर्मल केस भी हो गया, फर्म अंडरराइटिंग भी हो गया, राइट। बट अभी हम और भी क्वेश्चन करेंगे इसके, बट जितने ज़्यादा क्वेश्चन करो उतने हमें कॉन्फिडेंस आएगा, right. So this as this was the concept that is firm underwriting. So I hope you have understood very well. Thank you.